हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए मटर की कचौड़ी। तो मटर की कचौड़ी बनाने के लिए मैंने आधा किलो मटर लिए हैं, इनको थोड़ा हम फ्राई कर लेंगे ताकि ये कच्ची ना रहें। ये फ्राई हो गई हैं, अब हम इनको निकाल लेंगे। ये मैंने एक कटोरी में इनको निकाल लिया है। अब इनको ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब ये लिया है मैंने हरी मिर्च ली है दो कटी हुई और हरा धनिया लिया है। मटर के साथ हम इनको भी मिक्सी के जार में डालकर पीस लेंगे। हमको कोई पेस्ट नहीं बनाना है, इसको दरदरा पीसना है, कोई पानी वानी यूज़ नहीं करेंगे हम, पानी नहीं डालना है, ऐसे ही हम इसको पीस लेंगे थोड़ा दरदरा। ये मैंने सौंफ ली है, सौंफ से टेस्ट बहुत अच्छा आता है कचौड़ियों में। एक बड़ी चम्मच और ये मैं सूखा धनिया लूँगी। अब इसको मैं मिक्सी में पीस लेती हूँ। ये देखो बिल्कुल दरदरा पिसा है। ये हमारा मिश्रण अच्छे से बनकर तैयार हो गया है। अब एक कढ़ाई ली है, ये मैं इसमें घी डाल दूँगी और जो मसालों को भूनेंगे हम। ये मैंने लाल मिर्च पाउडर लिया है, ये गरम मसाला लिया है आधी चम्मच से भी कम। एक चम्मच हम कसूरी मेथी डालेंगे, वन पिंच हम हल्दी डालेंगे इसमें, हल्दी ज़्यादा यूज़ नहीं करेंगे। और नमक डालूँगी एक चम्मच स्वाद अनुसार। मसालों को हम अच्छे से मिला लेंगे ताकि ये भुन जाएं। और जो अभी हमने मिश्रण बनाया था उसको कढ़ाई में डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। ये कचौड़ियों में जो हम मिश्रण बना रहे हैं उसकी बहुत ही टेस्टी हम कचौड़ी बनाएंगे। ये मैं इसमें डाल दूंगी और अच्छे से मिक्स करूंगी इसको। ये मैं अच्छे से इनको मिला लूँगी मसालों को। बाज़ार में बहुत ही अच्छी मटर आ गई हैं, तो प्लीज़ आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और अगर आपको मेरी कचौड़ी बनाने का तरीका अच्छा लगे तो मेरी वीडियो को कर देना लाइक और वीडियो को कर देना शेयर। ये हमने मिश्रण को अच्छे से मिला लिया है। अब हम कचौड़ी बनाने के लिए मिश्रण बनाने के बाद आटा तैयार करेंगे। और आज हम मैदा की कचौड़ी नहीं बनाएंगे, आज हम आटे से ही कचौड़ी बनाएंगे मटर वाली। ये अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। अब मैं गैस को कर दूंगी बंद, इसको ठंडा होने के लिए रख दूंगी। ये निकाल कर इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब हम आटा तैयार करेंगे। ये दो कटोरी मैंने आटा लिया है इसमें।
एक चम्मच ये अजवाइन ली है मैंने, हाथों से क्रश करके डाल देंगे। एक चम्मच हम नमक डालेंगे इसमें स्वाद अनुसार और एक चम्मच इसमें हम घी यूज़ करेंगे। देसी घी डाल देंगे, आपके पास रिफाइंड है तो आप रिफाइंड भी डाल सकते हैं। अब पहले घी को अच्छे से मिला लिया है, फिर थोड़ा सा हल्का गर्म पानी से हम आटा गूंदेंगे। ठंडा पानी यूज़ नहीं करेंगे। आटा अच्छा गूंथता है जब हम थोड़े से गर्म पानी से करते हैं, हल्का गर्म होना चाहिए पानी। इसका एक अच्छा सा आटा लगा लेंगे और उसको 10 मिनट के लिए ढककर रख देंगे आटा लगने के बाद। ये आटा लग गया है। अब मैं इसको पाँच से दस मिनट के लिए ढककर रख दूँगी। ये घी लगाकर अच्छे से इसको मस लेंगे। अब मैं घी गर्म होने के लिए रख दूँगी क्योंकि घी गर्म होने में भी टाइम लगता है। ये बहुत ही अच्छा हमारा आटा लग गया है। ये ढककर मैंने रख दिया है। ये मैं इसमें घी डालूँगी। ये दस मिनट हो चुके हैं, आटे को चेक करेंगे। बहुत ही सॉफ्ट सा हमारा आटा गूँथा है। अब इसके हम कचौड़ी तैयार करेंगे। छोटी छोटी लोइयां बना लेंगे चार पांच एक साथ। ये इसी तरह मैं चार पांच लोइयां बना लूँगी। इसको मैं बेल लूँगी। थोड़ा सा बेल के फिर इसके अंदर हम ये मटर डाल देंगे। अब इसको कचौड़ी को कर देंगे हम बंद। अब इसको थोड़ा दोबारा से बेल लूँगी, हल्के हाथ से ही बेलेंगे ताकि कचौड़ी फूटे नहीं। इसी तरह हम चार पांच इकट्ठी मतलब कर लेंगे बनाकर, एक साथ हम फिर इनको बनाएंगे। ये हम घी को देखेंगे गर्म हुआ है या नहीं। घी गर्म हो चुका है, अब कचौड़ी डाल देंगे। ये तीन कचौड़ी मैं एक साथ डाल रही हूँ और बिल्कुल मीडियम आंच पर हम इनको पकाएंगे। बहुत ही खस्ता हमारी कचौड़ी बनेगी आटे की। मैदा सेहत के लिए अच्छी नहीं होती, इसलिए हम आटे से ही बनाएंगे कचौड़ी।
ये हमारी कचौड़ी बनकर तैयार है। देखो कितनी खस्ता और फूली हुई बनी है ना, बहुत ही अच्छी दिखने में कितनी टेस्टी लग रही है हमारी कचौड़ी। अब मैं इनको निकाल लूँगी। इसी तरह मैं और सारी कचौड़ियों को भी बना लूँगी। ये मैंने इनको निकाल लिया है। देखो कितनी अच्छी टेस्टी लग रही है ना। ये ग्रीन चटनी बनाई है मैंने। चटनी की वीडियो मैंने डाल रखी है, आप मेरे लिंक पर मैं लिंक डाल दूँगी, आप चेक कर लेना। ये हमारी खस्ता कचौड़ी बनकर तैयार है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। ये देखो बहुत ही टेस्टी हमारी कचौड़ी बनी है। ये सर्व करने के लिए तैयार है।